Good morning traders, hello everyone, आप सभी का स्वागत है vivek Mishra trading में। ट्रेडर्स, हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं GTML infrastructure limited है। देखिए एक रुपये पाँच पैसे पे trade कर रहा है, तो कैसा शेयर है, रिस्क लेने लायक है या नहीं है। काफ़ी ज़्यादा लोग शेयर होल्ड करके चल रहे हैं, तो इसीलिए मैंने सोचा कि इसके ऊपर वीडियो बना दूं ताकि आप लोगों को इसके फाइनेंशियल कंडीशंस भी पता चल सके। अगर आप भी इच्छुक हो तो खरीद सकते हैं, क्योंकि काफ़ी कम रुपए का है, रिस्क बहुत कम रहता है, आने वाले टाइम पे आपको अच्छा खासा रिटर्न भी दे सकता है। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप मुझे टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम लोग लेटेस्ट टॉपिक डिस्कस करते रहते हैं sharemarket से रिलेटेड, और अपने डाउट भी आपको वहाँ पे पूछ सकते हैं। देखिए ट्रेडर्स, जो GTL infrastructure है वो एक रुपये पाँच पैसे पे मार्केट उसकी क्लोज हुई है। कोई ज़्यादा बहुत बड़ी मूवमेंट दिखती नहीं है शेयर में, बट स्टिल एक अच्छी अनुमान लगाया जा रहा है कि बहुत अच्छा आपको फ्यूचर में रिटर्न दे सकता है। स्पेशलिस्ट है टेलीकम्युनिकेशन में, उसके बाद EPS 1.4 है, मार्केट कैपिटल 11 बिलियन की है, तो अच्छी खासी मार्केट कैपिटल है। मतलब, अ, बाकी जितनी भी अब तक हमने पेनी स्टॉक में रेट देखे हैं उस हिसाब से ये ठीक है। डिविडेंड रेट प्रोवाइड नहीं करती है। बाकी अगर फाइनेंसेस पे नज़र डालें ट्रेस तो नंबर ऑफ शेयर होल्डर देखिए, जो कि जिसकी वजह से मैंने ये वीडियो चुना आप लोगों को डिस्कस करने के लिए, वो यही मेन चीज़ था नंबर ऑफ शेयर होल्डर, क्योंकि इसके नंबर ऑफ शेयर होल्डर देखिए 1,94,000 से ऊपर है, बहुत ही ज़्यादा लोग इसमें होल्ड करके चल रहे हैं। और एवरेज वॉल्यूम जो 10 डेज का रह रहा है ट्रेडर्स वो 44 मिलियन है, एक बहुत बड़ा नंबर है। तो इसकी वजह से अभी मैंने जीरोधा का डाटा देखा था, वहाँ पे 2 लाख, अ, जो शेयर होल्डर हैं वो हो चुके हैं। मैं वो भी आपको दिखा दूंगा आगे वीडियो में। बैलेंस शीट पे नजर डालें ट्रेडर्स तो वो टोटल डेप्ट जो है वो 7 बिलियन का है। टोटल एसेट जो Company के पास है नाइन, अ, सिक्सटी नाइन बिलियन की है। तो इस हिसाब से डेप्ट काफ़ी बड़ा है, बट स्टिल आगे अगर हम लोग जानेंगे इस Company के बारे में तो और आपको अच्छे से समझ में आएगा। जैसे मार्केट कैपिटल की बात कर रहा हूँ मैं, तो ट्रेड्स वो अगर इंडियन रुपीज़ में बताऊं तो 1386 करोड़ की है। तो इस हिसाब से मार्केट कैपिटल तो ठीक है, पर return on capital equity, return on, uh, equity जो है वो दोनों ही बहुत बुरा है अगर पुराने डाटाज देखा जाए। बट इतना कम कै-, अ, मार्क का शेयर है, अगर आप इसको कम वैल्यू पे बाई कर लेते हैं तो बहुत अच्छा रहता है और आने वाले टाइम पे आपको अच्छा रिटर्न भी दे सकता है। बट स्टिल बुक वैल्यू भी इसकी नेगेटिव में है, आर ओ ई और आर ओ सी ई दोनों ही नेगेटिव में है। तो इस हिसाब से मतलब डाटा के हिसाब से तो इतना अच्छा नहीं दिख रहा है। फेस वैल्यू भी 10 है शेयर की, तो मतलब 10 टाइम स्प्लिट हो सकता है अगर प्राइस बहुत ज़्यादा हुआ तो, Company पे डिपेंड करता है। इस हिसाब से अगर इसको आप लोअर वैल्यू पे खरीद लेते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा ही, अ, लोग शेयर होल्ड करके चल रहे हैं, तो और अपने जो अभी मैं आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न्स दिखाऊंगा उससे आपको और भी चौंकाने वाला नंबर पता लगेगा। आगे हम लोग अगर Profile पे बात करें ट्रेड्स, तो जो Sector आ जाता है Communication से, Industry स्पेशलिस्ट टेलीकम्युनिकेशन की है, तो G T L, GTL infrastructure limited जो है प्रोविजनल telecom टावर जो होते हैं उनके बेसिस पे मल्टीपल telecom ऑपरेट करता है, तो ये बहुत अच्छी फील्ड में है। अगर इसको आगे देखिए 5G आने वाला है, उसमें भी अगर इसको टावर का और बाकी चीज़ों का अगर वर्क मिल जाता है, फिर energy management service में भी Company काम करती है, अगर इन सब में इसको और भी ज़्यादा वर्क मिल जाता है और आगे मतलब बिजनेस इसका ग्रोथ हो जाता है, तो बहुत ही अच्छा मतलब अपॉर्चुनिटी है आपको अच्छा रिटर्न देने की। और Company जो फाउंड की गई थी ज़्यादा कोई पुरानी नहीं है, February 4 2004, headquarter Mumbai India में है। अगर आगे पीर कंपैरिजन कर लें तो पीर कंपैरिजन पे अपने 4 नंबर पे आती है। मार्केट कैपिटल ठीक ठाक है, इतनी ज़्यादा बुरी नहीं है इस फील्ड के हिसाब से जिस फील्ड में ये Company है। देखिए जो सबसे टॉप पे है आईटीआई, उसकी भी मार्केट कैपिटल ग्यारह हज़ार है, बट उसकी बहुत बड़ी है स्टिल, बट स्टिल इसका भी अच्छा नंबर है। देखिए अगर इसकी मैं क्वार्टर सेल का बताऊं आपको, 345 करोड़ का क्वार्टर सेल हुआ था, तो इस तरीके से इसकी बहुत अच्छी है। प्रॉफिट वेरिएशन भी क्वार्टर वाइज बहुत अच्छा है, प्लस में रहा है, बट इसका रिटर्न ऑन कैपिटल इक्विटी इसी का ही माइनस में है। बाकी देखेंगे आप किसी भी Company का माइनस में नहीं है, बट फ्यूचर किसने देखा है ट्रेड्स, और ये Company में अच्छा खासा दमखम भी दिख रहा है। क्वार्टरली अर्निंग्स पे बात करें ट्रेड्स, तो अभी भी इसके जो नंबर्स आ रहे हैं देखिए बहुत माइनस में ही आ रहे हैं, बट स्टिल पिछले पहले से रिकवरी अच्छी है। देखिए इसका जो ऑपरेटिंग तो प्रॉफिट बन ही रहा है, बट नेट प्रॉफिट में ये मात खा जा रही है Company. आने वाले टाइम पे अगर ये सुधर गया तो बहुत अच्छा आपको आने वाले टाइम पे रिटर्न देगी। प्रॉफिट लॉस बुक में भी वही है, ऑपरेटिंग से तो प्रॉफिट बन रहा है Company को, बट नेट प्रॉफिट में आके लड़खड़ा जा रही है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जैसे डेप्रिसिएशन इसका ज़्यादा हो जा रहा है, इंटरेस्ट भी, तो इन सब चीज़ों की वजह से अदर इनकम जो है वो भी इसको थोड़ा चिंता में डाल रही है। अगर 12 महीने का पिछले, अब से 12 पिछले महीने का देखा जाए तो 17 करोड़ माइनस में इसका नेट प्रॉफिट आया था। प्रो कॉन्स पे बात करें ट्रेस तो देखिए बस डेप्ट थोड़ा रिड्यूस हुआ है, कॉन्स भरे पड़े हैं Company के ऊपर, फिर भी लोग इसमें इन्वेस्टमेंट इतनी ज़्यादा करके चल रहे हैं, ये एक हैरानी वाली बात है। अगर मैं आपको दिखाऊं, जैसे लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो रहा है Company का, प्रमोटर की होल्डिंग भी बहुत कम है, 3% के करीब है, तो बहुत ही कम। लगभग अगर किसी शेयर में आप, मैं अच्छे से बताऊं, अगर आप invest करना चाहते हैं तो 50% से ऊपर रहता तो मैं उसको ज़्यादा अच्छा मानता हूं, अगर प्रमोटर की होल्डिंग 50 से ऊपर रहे और पब्लिक की होल्डिंग 30 से नीचे रहे। बट स्टिल ठीक है, अगर इतने ज़्यादा लोग होल्ड करके चल रहे हैं और रिटर्न चाहिए तो भाई अब देखिए इतना छोटे रेट पे शेयर अगर trade कर रहा है तो फ्यूचर आप लोग अगर अच्छा सोचेंगे तभी पॉजिटिव माइंडसेट, क्योंकि लॉस के लिए कुछ है नहीं, आप 2000 बहुत लो वैल्यू मतलब invest कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं, रिस्क लेना चाहते हैं। प्रमोटर की होल्डिंग देखिए 100% प्लेज है, मतलब पूरी गिरवी रख रखी है। उसके बाद company cost borrowing seems high दिख रहा है, फिर प्रमोटर की होल्डिंग भी लास्ट 3 ईयर से डिक्रीज हुई है लगभग 11% की। कैश फ्लो और बाकी चीज़ों पे बात करें तो कैश फ्लो बहुत बढ़िया सुधरा है इस Company का। देखिए एक करोड़ का दिखा रहा है नेट कैश फ्लो, तो मतलब Company का बिजनेस स्मूथली रन कर रहा है। बाकी सेल ग्रोथ देखें और प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो 12 महीने से प्रॉफिट ग्रोथ जो है इसकी वो 8% की बढ़ोतरी हुई है। फिर सी ए जी आर देखें स्टॉक प्राइस का, वो भी 1% का बहुत शानदार ग्रोथ हुआ है। फिर सेल ग्रोथ जो है इसकी माइनस में आई है, देखिए पिछले 12 महीने से, पिछले 3 ईयर से, तो उसमें गिरावट आई है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी आपको मैंने स्टार्टिंग में ही बताया, वो भी माइनस में है। बैलेंस शीट पे नजर डालें ट्रेडर्स तो इसकी बोरोइंग्स इन्होंने कम की है, ये अच्छी बात है, पर Company के पास रिजर्व बिल्कुल नहीं है और Company के पास रिजर्व जो है वो बहुत ही बुरी तरीके से माइनस में है। फिर भी इसमें लोग इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके चल रहे हैं। देखिए क्या, क्या रीजंस है, कितना ज़्यादा पॉजिटिविटी करने की कोशिश कर रहा हूँ, बट, uh, कुछ मुझे मिल नहीं रहा है जिससे मैं इसको आपको पॉजिटिविटी दिखा सकूँ कि हाँ ये काफ़ी अच्छी है। बाकी इन्वेस्टमेंट तो कर रखी है Company ने, सितंबर में देखिए 62,000 की है, तो जैसा नंबर है मैं वैसा ही आपको बताता हूँ। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे नजर डालें ट्रेड्स तो 2000 दिसंबर 2017 में इसके पास 13-14% तक मान लीजिए प्रमोटर्स की होल्डिंग थी, बट अब देखिए 3.39 है। पर अपने डी आईज मैंने डोमेस्टिक का किसी में भी अब तक जितनी भी काफ़ी बहुत सारी कंपनियां मैंने डाटा आपके लिए एनालिसिस किया है, किसी का भी डी आईज की होल्डिंग इतनी अच्छी नहीं देखा है जितनी अच्छी इसमें है। देखिए 63% अपने डोमेस्टिक इन्वेस्टर जो है invest करके चल रहे हैं, तो बहुत अच्छा सोचा होगा क्योंकि ऐसे ही नहीं invest करते हैं। उसके बाद पब्लिक की होल्डिंग भी थर्टीन थर्टी वन परसेंट थी, तो पब्लिक का भी बहुत बड़ा नंबर है और डी आई का भी बहुत बड़ा नंबर है। आगे अगर इसका चार्ट देख लें तो ट्रेस आपको दिखेगा कि नवंबर के एंडिंग से अब तक जो इसका वॉल्यूम ग्रोथ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है, क्योंकि चार्ट में भी मूवमेंट आई है, आपको दिखेगा 50 पैसे से एक रुपये पाँच पैसे तक Company गई है, तो इसकी वजह से चार्ट में भी अच्छा मूवमेंट दिख रहा है। आपको वो नीचे मिल जाती है, नज़र में रखिए, ले लीजिए, करंट प्राइस पे भी ले लेंगे तो आपको फ्यूचर में तो हो सकता है बहुत अच्छा रिटर्न दे, क्योंकि कंपनियों के पास खोने के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा एक रुपये नीचे जाएगी और ख़त्म, फिर उसके बाद कुछ है नहीं। बट आपको अपने रिस्क के हिसाब से चलना पड़ता है, तो आप जैसा आपको invest करना है तो कर सकते हैं। देखिए इसमें जुलाई के मंथ में बहुत ही बड़ा वॉल्यूम ग्रोथ हुआ था, मतलब मैंने पूरा चार्ट स्क्वीज किया फिर भी इतना बड़ा वॉल्यूम का ग्रोथ था, तो मैंने सोचा कि ये भी आपको बताऊं कि कितना बड़ा वॉल्यूम पे बाई आया था। तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है। आपको बहुत छोटे-छोटे दिख रहे होंगे बाकी वॉल्यूम के, ये जो मैंने अकेला एक मार्क कर रखा है ये बहुत बड़े नंबर पे इसमें बाइंग आई थी, तो ये चीज़ मेंशन करना जरूरी था। आप भी अगर इसमें invest करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। Thanks guys for watching this video, और आप बताइए आपको कैसा लगा ये शेयर।